नमस्कार, target with Alok online institute में आपका स्वागत है। मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। संघ लोक सेवा आयोग और विभिन्न राज्यों की लोक सेवा आयोग की तैयारी के लिए target with Alok online institute में target IAS PCS online batch 15 सितंबर से प्रारंभ है, जिसमें प्रवेश प्रक्रिया अभी जारी है। इस बैच में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए आपको मिलेगा देश के जाने माने विषय विशेषज्ञों का मार्गदर्शन। यहाँ सामान्य अध्ययन के विशाल पाठ्यक्रम से जुड़ी हर समस्या का होगा समाधान, चाहे वो समस्या हो प्रारंभिक परीक्षा के बदलते हुए प्रारूप के अनुसार विश्लेषणात्मक प्रश्नों की, या फिर बात करें मुख्य परीक्षा में लेखन शैली की, या फिर समस्या हो सीसैट और निबंध के लिए प्रशासनिक सोच विकसित करने की, क्योंकि हम सिर्फ पढ़ाते ही नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता भी विकसित करते हैं। आलोक सर के कुशल निर्देशन में देश के विषय विशेषज्ञों की टीम के साथ इस बैच में आपको मिलेगा 1150 घंटे की सटीक व रणनीतिक कक्षाएँ, मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का अंतर विषयक समझ के साथ अध्ययन, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित, सारगर्भित और अद्यतन नोट्स, सीसैट की कक्षाओं का विस्तृत कवरेज और अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएँ। तो आज ही ज्वाइन करें target IAS PCS online batch और विद्यार्थी नहीं प्रशासक बनिए। इस बैच से जुड़ने के लिए nine nine one eight triple zero four five four पर एंट्री आईएएस लिखकर व्हाट्सएप करें। इस बैच से जुड़ी किसी भी जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। और अब चलिए खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र।
पाकिस्तानी मंत्री ने जम्मू कश्मीर को लेकर दिया बड़ा बयान, कहा Gilgit-Baltistan को पूर्ण प्रांत का दर्जा देने पर सरकार जल्द कर सकती है विचार। भारत ने कहा संपूर्ण जम्मू कश्मीर है भारत का हिस्सा, पाकिस्तान को इसमें बदलाव का नहीं है कोई अधिकार। csir ने कहा डीसीजीआई ने टाटा क्रिस्पर के कोविड 19 परीक्षण फेलुदा के वाणिज्यिक शुभारंभ को दी मंजूरी। क्रिस्पर तकनीक को csir और IGIB ने किया है विकसित, कई मायने में खास है यह विशेष तकनीक। तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। भारत पाकिस्तान के बीच जम्मू कश्मीर वर्षों से एक विवादित क्षेत्र है। भारत ने कई बार पाकिस्तान को स्पष्ट किया है कि कानूनी तौर पर गिलगित बाल्टिस्तान, लद्दाख सहित पूरा जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है। 17 सितंबर को पाकिस्तानी मीडिया के हवाले से मिली खबर में एक पाकिस्तानी वरिष्ठ मंत्री ने कहा कि गिलगित बाल्टिस्तान के दर्जे को बढ़ाकर एक पूर्ण प्रांत का दर्जा देने की तैयारी की जा रही है।
कश्मीर, गिलगित और बाल्टिस्तान मामले के मंत्री अली अमीन गंडापुर ने कहा कि पाकिस्तानी वजीर आजम जल्द ही इस क्षेत्र का दौरा करेंगे और गिलगित व बाल्टिस्तान को पूर्ण राज्य का दर्जा देने की औपचारिक घोषणा करेंगे। इस क्षेत्र को विशेष दर्जा देने के साथ ही इसे पाकिस्तान की नेशनल असेंबली समेत सभी संवैधानिक निकायों में भी पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। हालाँकि पाकिस्तानी सरकार ने अभी तक इस पर कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया है। भारत कई बार पाकिस्तान को स्पष्ट कह चुका है कि संपूर्ण जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है, जिसमें गिलगित बाल्टिस्तान भी शामिल है। ऐसे में पाकिस्तान को इनकी स्थिति में बदलाव का कोई अधिकार नहीं है। इस बाबत भारतीय विदेश मंत्रालय ने पाकिस्तान के कब्जे वाले इलाके में ठोस बदलाव करने के इस्लामाबाद के प्रयासों का विरोध करते हुए मई में ही कहा था कि पाकिस्तानी सरकार या न्यायपालिका का गैर कानूनी तरीके से कब्जा किए गए इन इलाकों को तुरंत खाली कर देना चाहिए। आपको बता दें कि गिलगित बाल्टिस्तान जम्मू कश्मीर के उत्तर पश्चिम में स्थित है। यह क्षेत्र जम्मू कश्मीर की पूर्ववर्ती रियासत का एक हिस्सा था, लेकिन साल उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर पर पाकिस्तानी सेना के आक्रमण के बाद से यह इलाका पाकिस्तान के अधिकार में है। वर्तमान में गिलगित बाल्टिस्तान के पास सीमित शक्तियों वाली एक विधानसभा है जो पाकिस्तानी सरकार में जम्मू कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान मामलों के मंत्रालय द्वारा प्रशासित की जाती है। इसके अलावा इसकी वास्तविक शक्तियाँ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली एक परिषद में निहित है। आपको बता दें कि वर्तमान में बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध पाकिस्तान के चार प्रांत हैं। ऐसे में अगर गिलगित बाल्टिस्तान को पूर्ण प्रांत का दर्जा दिया जाता है तो यह पाकिस्तान का पांचवां प्रांत होगा। इस इलाके का वैश्विक राजनीति में काफ़ी अहम रोल है। इस क्षेत्र के महत्व का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा यानी सीपीईसी इसी से होकर बनाया जा रहा है। यह क्षेत्र भारत पाकिस्तान के बीच विवादित होने के कारण इस परियोजना के समक्ष भी समस्याएँ आ सकती हैं। बीते 19 सितंबर को वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी csir ने खबर साझा करते हुए बताया कि drugs controller general of India यानी डीसीजीआई ने टाटा क्रिस्पर या clustered regulatory interceptor short palindromic repeat के कोविड 19 परीक्षण फेलुदा के वाणिज्यिक शुभारंभ को मंजूरी दे दी है। Indian council of medical research यानी आईसीएमआर के दिशा निर्देशों के अनुसार इस परीक्षण में छियानवे प्रतिशत संवेदनशीलता और कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए अंठानवे प्रतिशत विशिष्टता के साथ उच्च गुणवत्ता वाले बेंचमार्क मिले हैं।
यह वायरस परीक्षण कोविड 19 का कारण बनने वाले वायरस का सफलतापूर्वक पता लगाने के लिए विशेष रूप से अनुकूलित सी ए नाइन प्रोटीन को तैनात करने वाला दुनिया का पहला नैदानिक परीक्षण होगा। टाटा क्रिस्पर परीक्षण परंपरागत आरटीपीसीआर परीक्षण से कई मायने में अलग है। यह परीक्षण आरटीपीसीआर परीक्षणों की सटीकता से कम समय में हासिल करना, उपयोग में आसान के साथ साथ कम खर्चीले उपकरणों से प्राप्त करेगा। इसके अलावा क्रिस्पर एक भविष्य की भी तकनीक है जिसे भविष्य में कई अन्य रोगजन के पता लगाने के लिए भी तैयार किया जा सकता है। आपको बता दें कि टाटा क्रिस्पर तकनीक को C S I R, I G I B या institute of genomics and integrative biology द्वारा विकसित किया गया है। यह मेड इन इंडिया परीक्षण के साथ राष्ट्र को जल्द ही और आर्थिक रूप से सस्ते, विश्वसनीय, सुरक्षित और सुलभ कोविड 19 परीक्षण को सफल बनाने में सहायता करेगी। अत्याधुनिक क्रिस्पर तकनीक का उपयोग सार्स कोव टू वायरस के जीनोमिक अनुक्रम का पता लगाने के लिए कहता है। क्रिस्पर रोगों का निदान करने के लिए यह एक जीनोम एडिटिंग तकनीक है। Tata medical and diagnostic limited के सीईओ गिरीश कृष्णमूर्ति ने कहा कि इस टाटा क्रिस्पर परीक्षण का व्यवसायीकरण देश में जबरदस्त अनुसंधान और विकास क्षमता को दर्शाता है, जो वैश्विक सेवा और वैज्ञानिक अनुसंधान जगत में भारत के सहयोग को बढ़ाने में अपना योगदान प्रदान कर सकता है। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। राज्यसभा ने 20 सितंबर को कृषि संबंधित दो महत्वपूर्ण विधेयकों को मंजूरी दे दिया। इन विधेयकों को लोकसभा से पहले ही मंजूरी मिल चुकी है। इसमें कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण एवं संरक्षण विधेयक 2020 शामिल हैं। ये विधेयक 5 जून 2020 को जारी किए गए समान अध्यादेशों का स्थान लेंगे। इस विधेयक के अनुसार कृषि उपज और खेती के क्षेत्र में स्टॉक सीमा और लाइसेंस राज की समाप्ति होगी। किसानों को अनुबंध खेती से अधिक आय प्राप्त करने का मौका मिलेगा और साथ ही न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी पूर्ववत बनी रहेगी। किसान अब यह तय कर सकेंगे कि वे अपने उत्पादों को कहां और किस कीमत पर बेचेंगे, यानी अब किसान को मंडी कर नहीं देना होगा जो पहले दो से आठ दशमलव पाँच प्रतिशत तक देना पड़ता था। प्रत्येक वर्ष सितंबर माह के तीसरे शनिवार को अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस यानी इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनअप डे के रूप में मनाया जाता है।
इसका उद्देश्य तटवर्ती इलाकों में साफ सुथरे पर्यावरण के लिए लोगों में जागरूकता फैलाना है। इस अवसर पर पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि ब्लू फ्लैग प्रमाणन के लिए पहली बार देश के आठ समुद्र तटों की सिफारिश किया गया। प्रमाणन डेनमार्क की एजेंसी द्वारा 33 सख्त मानदंड के आधार पर किया जाता है, जिसके चार प्रमुख वर्ग पर्यावरण सूचना और शिक्षा, स्नान के लिए जल की गुणवत्ता, पर्यावरण प्रबंधन और संरक्षण तथा समुद्र तट पर सेवा और सुरक्षा है। किसी भी तट को ब्लू फ्लैग के रूप में मान्यता वहां मौजूद सुविधाओं, स्वास्थ्यवर्धक परिवेश और इलाके के विकास को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय द्वारा कपड़ा क्षेत्र में क्षमता वर्धन के लिए समर्थ योजना चलाया जा रहा है। यह एक प्लेसमेंट आधारित योजना है जो संगठित क्षेत्र में कताई एवं बुनाई को छोड़कर वस्त्रों की संपूर्ण मूल्य श्रृंखला में 10 लाख के लगभग युवाओं के कौशल को परिलक्षित करना है। इस योजना के तहत 18 राज्य सरकारों को ट्रेडिशनल एवं संगठित क्षेत्रों में प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजन करने के लिए 3.5 लाख से अधिक लाभार्थियों का प्रशिक्षण लक्ष्य प्रदान किया गया है। सरकार द्वारा यह योजना 1300 करोड़ रुपए के कुल लागत से चलाया जा रहा है, जिसमें प्रवेश स्तर के कौशल के तहत छिहत्तर उद्योगों को सूचीबद्ध किया गया है। इसके अतिरिक्त अप स्किलिंग कार्यक्रम के लिए 44 उद्योगों और तीस हजार लाभार्थियों के प्रशिक्षण का लक्ष्य प्रदान किया गया। प्रत्येक वर्ष 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस यानी वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस वैश्विक एकजुटता और सभी देशों तथा अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों द्वारा रोगी सुरक्षा में सुधार के लिए ठोस कार्यवाही का वकालत करता है। साथ ही दुनिया भर के मरीजों, उनके परिवारों, समुदायों, कार्यकर्ताओं और नीति निर्माताओं एक साथ लाने का प्रयास भी करता है। इस वर्ष विश्व रोगी सुरक्षा दिवस की थीम सुरक्षित स्वास्थ्य कार्यकर्ता सुरक्षित रोगी रखा गया। आपको बताते चलें कि 25 मई 2019 को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अपने बहत्तरवें सम्मेलन में रोगी सुरक्षा को एक वैश्विक स्वास्थ्य प्राथमिकता के रूप में मान्यता देने और प्रतिवर्ष 17 सितंबर को रोगी सुरक्षा दिवस मनाने का प्रस्ताव पारित किया, यानी पहला विश्व रोगी सुरक्षा दिवस 17 सितंबर 2019 को मनाया गया था। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।